हेलो बच्चों मैं दीपेंद सिंग आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल रादे श्टेडियम में स्वागत करता हूँ कलाश चिंद के बच्चे पढ़ रहे थें फेजिक्स पहुतिक विज्ञान में आप लोगों को जारनल चैप्टरों में से तीन चैप्टर पूरी तरीके से करवा दिया है और तीन लेशन चेप्टर के कुमार मित्तल की बुक से और बालाजी बबलीकेशन की बुक से आप लोगों को नुमेरिकल करवा दिये चौते लेशन की आप लोग ठीवरी पढ़ रहे थे, नुमेरिकल आप लोग पढ़ चुके थे थेयोरी में आप लोगों ने एक लेक्चर इसका पढ़ चुका है आप सेकेड लेक्चर की बात करते हैं सेकेड लेक्चर में देखिए आपको बताने जा रहा है कि वैद्धु छेतर क्या होता है कि सुरी चुम्बकी च्षेतर कि चुम्बकी च्षेतर क्या होता है तो देखो समझेगे आप सभी को पता है कि यदि यह क्या है चुम्बक है चुम्बक में क्या होता है कि इसके चारो और एक लिमिट दूरी तक एक एरिया होगा जहां तक कोई चुम्बकी पदार्थ जैसे लोहा आदी क्या करेगा वे चुम्बकी आकरसण या प्रतिकरसण के बलका अनुबव करेगा अर्थात ये अगर चुम्बक है इसके दौरा एक लिमिट दूरी तक तो ये चुम्बकी पदार्थ को आकरसण करेगा उससे अधिक दूरी पर ये आकरसण नहीं करेगा अर्थात वहाँ पर इसका प्रभाव नहीं होगा तो किसी चुम्मक के चारो और एक छिट जैसे की चुम्मक रखा यहां अब यहां से हम कुछ काफी दूरी पर रखिड़ें दूसरा चुम्मक के कोई पदार्थ रख दे लोगे की छड़ या कील कोई तो क्या वो इसको अकरसित या प्रतकरसित करेगा नहीं करेगा इसके समीप रखें तब तो ये करेगा जैसे इसे दूरी बढ़ती जाएंगे तो क्या होगा इसका प्रवाव कम होता जाता है चुम्मक में आप सभी ने प्रियोक किया होगा देखा होगा तो क्या होता है कि एक चुम्मक के चार और एक छेतर होता है चुम्मक के चार और का वय छेतर जहां कोई चुमकी पदार आकर्स्तन या प्रतिकर्सन के बल का अनुभव करता है क्या कहलाता है चुमकी छेतर अधवा चुमकी बल छेतर कहलाता है इसे क्या कहते है चुमकी छेतर अधवा चुमकी बल छेतर कहते है ये तो बात हो गई किसकी चुम्ब की छेतर की अब बात करते हैं चुम्ब की छेतर की तीवरता की फीगर नहीं बनाना है हेटिंग डालनी है चुम्ब की छेतर स्क्रीन में जो आपको डिफिनिशन लिखी थी वो आपको डिफिनिशन लिखनी है इसकी बाद अगली जो heading डालनी है आपको वो डालनी है चुम्ब की छेत्र की तीवरता अगली heading डालेंगे आप लोग चुम्ब की छेत्र की तीवरता अब देखिए नुमेरिकल में आप लोगों को एक फार्मूला बताया था कि F एक्वल जो होता है एक फार्मूला F बराबर बताया था I, B, L, साइन ठीटा जहां बताया था I चालक तार में प्रोवाइट वैद धारा है B चुम्ब की छेतर है L तार की लंबाई है F उस पर कार करने वाला बल है और ठीटा क्या है? कोड है ठीक है अब देखो क्या बात करें कि यदि हम क्या करें यहां से B की वैलू निकालें B को तो B का जब मान निकालेंगे तो F अपाउन आ जाएगा यह I, L, साइन ठीटा मल्टिप्लाई में तो डिवाइड में हो जाएगा I, L, साइन ठीटा यह हो गया डिवाइड में किलियर यहां से यदि हम ठीटा कर दे 90 डिग्री यदि ठीटा हो जाएगा 90 अंस फार्मूपला परिवास्ता बना रहा है समझना कैसे बनेगी ठीटा हो गया 90 अंस तो साइन 90 का मान क्या होता है साइन 90 साइन 90 का मान हो गया यह हो गया पूरा वन मतलब चालक तार क्या है चुमकी छितर के लंबवत रखा है तब ही ठीटा क्या होगा तब ही ठीटा तो होगा जी रो 90 आई हमने मान लिया उसमें प्रवाइड वैदो दारा मान ली 1 अंपियर मतलब एकांग धारा प्रवाइड हो रही क्या हो रही एकांग या एक अंपियर की वैदो धारा प्रवाइड की जा और एल जो ले लिया वो भी ले लिया एक मीटर मतलब एकांग लंबाई का तार है समझे चालक तार को चुम्ब की छेतर के लंबवत रखा गया उसमें एक आंग धारा पर आई दोरे मतलब एक एंपियर की धारा है और लंबाई भी कितनी है एक मीटर अर्थाथ एक आंग लंबाई है तो जब ये तीनों एक हो गए तो B बरावर किसके हो गया B बरावर B के मतलब ये कार करने वाले बल के बरावर हो जाएगा चालक तार पर या धाराव आई चालक तार पर कार रख बल के बरावर होगा अब डिफनीशन कैसे देंगे चुम्ब की छेतर की टीवरता की समझे है यदि एक आंग लंबाई के चालक तार को एकांग लंबाई, लंबाई कितनी लिगए एक इससे केवल डिफिनिशन बनाना है तरफ में नोट करना चाहो तो नोट कर लेना फिर में जो आपको स्क्रीन में डिफिनिशन लिखी है उसी को लिखना है समझना आपको टोटली यहां से और कोसिस करना है कि लेक्चर के दौरान ही सारी परिवासाय लड़न हो जाए कोसिसम पूरी करेंगे यदि आप ध्यान से पढ़ते हैं तो आपको सारी की सारी डिफिनिशन नहीं पेयात हो जाएं अब देखिए आप ध्यान दीजिए तो क्या हुआ कि एकांग लंबाई के चालकतार को चुमकी छेतर के लंबवत रखने पर एकांग एंपियर किया एक एंपियर कि उसमें दारा प्रवाइद हो रही हो यह की जाए यदि एक मीटर लंबे चालकतार को या एकांग लंबाई के चालकतार को चुम्मकी छेत्र के लंबवत रखने पर ज्यान समझना तो उस पर कार करने वाले बल चुम्मकी छेत्र के तीवरता कहलाता है बल ही तो क्या कहे रहा है चुमकी छेतर की तीवरता कहलाता है समझ में आई बात फिर से समझी एक बाद रिपीट की दिए ये कांक लंबाई के धारावाई चालकतार को चुमकी छेतर के लंबाउट रखने पर उसमें एक एम्पियर की वैदो दारा प्रवाहिद की जाए या प्रवाहिद हो रही हो तो उस पर कार करने वाला बल चुम्ब की छेतर की तीवरता कहलाता है या कार करने वाले बल को ही क्या कहते हैं? चुम्ब की छेतर की तीवरता कहते हैं अब यहां से इसके मात्रक की बात करें तो देखो एब का मात्रक होता है न्यूटन यहां से निकालना है मात्रक एब का मात्रक हो गया न्यूटन इसका मात्रक होता है एंपियर आई का अपाउन में है तो अपाउन में आई का एंपियर और एल का क्या दे रहा है मीटर होता है तो इसका मात्रक न्यूटन प्रति एंपियर मीटर या वेबर प्रति मीटर स्क्वायर इनको कुछ नहीं नोट करना है आपको और आपको ये सक्रीन में लिखा है वह नोट करना है वस्यश्यच आईए ज़िए प्रति मीटर स्क्वायर या टेसला है या Тेसला है ये तीनों आपस में बराबर होते हैं मतलब एक न्यूटन यह यहां से नोट करना यहां से स्क्रीन से यहां से नोट करना एक न्यूटन प्रति एंपियर मीटर अब बराबर वेबर एक वेबर प्रति मीटर स्क्वाइर बराबर एक टेसला के अर्थात यह तीनों आपस में क्या होते हैं बराबर इसका एक अन्नमात्रक भी होता है उसको बोलते हैं गौस क्या होता है गौस और एक गौस बराबर होता है दस की घात माइनस के चार टेसला के एक गौस बराबर दस की घात माइनस के चार टेसला के फिर से देखो बात करते हैं सबसे पहले आप लोगों ने पढ़ा चुमकी छेतर क्या होता है किसी चुमक के साथ में रिपीट करेंगे किसी चुम्मक के चारोर का वैच्छेतर जहां कोई अन चुम्मकी पदार्थ चुम्मकी बलकान बहु करता है क्या कहलाता है चुम्मकी बलकान बहु करता है क्या कहलाता है चुम्मकी च्छेतर अथवा चुम्मकी बलकान बहु करता है फिर उसके बाद आप लोगों ने हेडिंग डाली चुम्बकी छेतर की ती वरता, तो इसको आपको बताया कि एक-अंग लंबाई के चालकतार में, यदि एक-अंग लंबाई चालकतार को चुम्बकी छेतर के लंबowat रखने पर, 90 डिगरी का मतलब लंबowat लंबowat रखने प इसका मातरگ इसे 20 अए प्रदर्सित करते हैं इसका मातरग निूटन प्रती अमपियर मीटर या फार्मूले आपके अंगे ड्राइव होंगे नुमेरिकल में आपको ये बताया भी थे निूटन प्रती अमपियर मीटर या वेबर प्रती मीटर स्कॉयर या टेसला है और एक ये तीनों आपस में क्या होते हैं बराबर होते हैं एक टेसला बराबर इसका एक अन्नमात तरक गॉस भी है एक गॉस बराबर दसकी घाट माजिन चार टेसला या एक टेसला बराबर दसकी घाट प्लस के चार गॉस के लेख वच्छो तो यह आगे आपको समझ में अब देखिए इसको अगली इंडिंग डालिए चुम्बकी बल रेखाएं चुम्बकी बल रेखाएं तो वाच चुम्बकी चेत रेखाएं अब देखो समझिए कि चुम्बकी बल रेखाएं क्या होती है अथवाच चुम्बकी चेत रेखाएं क्या होती है इनको समझने की कोसिस करेंगे दिको होता क्या है कि जैसे क्या है magnate है चिक compass week के बारे है पहले Lit Gul में आप लोगों को बताया था जिन जिन बच्चोंने भी तक पहला Lit Gul नहीं देखा है सबसे पहले पहला Lit Gul देखे उसके बाद लेक्चे देखे तो और इच्छे से समझ में आएगा अब देखो कमपास सुई की वाद करें तो देखो कमपास सुई क्या होती आपको बताया था कि एक ऐसे क्या होता है एक डिब्बी होती है और जिसमें क्या होता है कमपास सुई प्रकाल लगी होती है जब इसको चुमकी छेतर में रखते हैं या चुमक के समीप रखते हैं तो सुई पर एक बला घुणा रूपी थो जाता है जिसके कड़े निश्य दिसा में ठहरती है अब देखो होता क्या है कि जैसे हमने क्या किया यह था नौर्थ यह था साउथ यहां पर इसको ने पर रखा चुमकी सुई को तो यह ऐसे गई ऐसे ठहरी तो हमने यहां पर एक यह आपको जब आप अपने स्कूल की लैब में पढ़ेंगे जाएंगे तो इसको करवाया जाएगा इस प्रकार होई तो यहां पे एक बिंदी लगा दी फिर इसके बाद क्या किया कि यहां पे इसको यहां पे ऐसे रखा कमपासुई को तो देखा यह कुछ इस टाइप से रही थी तो यहां पे बिंदी लगा दिया फिर इसको यहां से उठाएंगे और कमपासुई को आप यहां पे रखेंगे पूछ इस तरफ और इसका सिर इस तरफ नोख फिर देखा कि यहां पे ठैर रही थी इसको ऐसे लगा दिया फिर इसको यहां पे रखेंगे तो देखा कि यह क्या हो रही थी यह कुछ इस प्रकार ठेहर रही थे में तब यहां पर आ रही थी अब इस पॉइंट को ऐसे मिला दिया यहां से चालू हुए थे तो ऐसे मिलाया क्लियर ऐसे ही देखा और जगा किया तो यह कुछ इस टाइप से से बना रही थे ऐसे फिर यह ऐसे गई तो यह ऐसे गई है इसी प्रकार इस तरफ जब करके देखा तो उसके आदार पर तो यह इस प्रकार गई ठीक ऐसे कुछ इस प्रकार से क्या बनती यह से बनाती है जा कहां से रही थी नौर्ट से किस तरफ जा रही थी साउथ की तरह ऐसे कुछ सेब बना देती है और ये ऐसे इसके द्वारा होंगी और एक्चुल में ये भीतर भी होती है वैधुद बल रेखा हैं धन से निकल कर रिण में समाप्त हो जाती है जबकि चुमकी बल रेखा हैं नौर्थ से साउथ में जाती हैं और साउथ पोल से बीतर से होते हुई एक दूसरे से मिल जाती है इस प्रकार ये देखा गया कि ये क्या कर रही थी चुमकी छेतर को प्रदरसित कर रही थी वैधुद बल रेखा है जहां जादा थी देखा गया चुमकी छेतर जहां है चुमक की बल रेखा है समीब है और अधिक है वहाँ पर क्या होता है चुमक की छेतर अधिक होता है और सुरुवात में आपको बताया है कि चुमक के सिरों के भी चुमक की छेतर क्या होता है पहले लेक्षर में अधिक होता है चुमक से दूर जाने पर इनकी देख रहे हैं कि जो दूरी है वो बढ़ती जा रही तो इसका मतलब चुम्मक से दूर जाते हैं तो चुमकी छेतर भी क्या हो जाता है कम होता है इस आधार पर चुमकी बल्रेखाओं का नाम बनाएं गई यह कालपनिक रेखाय होती है हमें चुमक के चारोड देखती नहीं होती है लेकिन कालपनिक रेखा हैं जो चुम्मकी छेत्र की दिसाप को बता रहे हैं कि भन से किस तरफ है रिह्णो ऑब की ओर है Kansas North इस तरह Hak KI retadakyan है समझ रहे हैं कुम्मकी बल्रेखा हैं चुम्मकी छेत्र में खीची गई वे कालपनिक रेखाएं हैं साथ में दिशा को प्रदर्सित करती है चुमकी छेतर की तीवरता बताती है उसकी प्रवलता को बताती है कि कहां पे तीवरता अधिक है कहां पे कम है कहां पे एक समान है कहां पे क्या है आसमान है तो चुमकी छेतर की तीवरता को बताती है तथा उसकी दिशा को प्रदर्सित करती है जिन इस्तानों पर चुमकी छेतर की दिसार चुमकी बल रेखा है क्या होती है पास पास होती है वाँ चुमकी छेतर की तीवरता अधिक होती है जिन इस्तानों पर चुमकी बल रेखा है दूर दूर होती है वाँ चुमकी छेतर की तीवरता क्या होती है क्या होती है एक समान च चुमक पो कर wanted का कि यहां किrospect की बल्डर ईयएंगे समान दूरी पर नहीं होंगी तब कहीं पर इनद पर अधी razem का म पर कम होगी उससे क्या वोलेंगे आप समान चुमक उर्ठ ऑ प्य बात उगए चुमक की बल वर्ता की दिशाई होगी। यहां पर खीचे तो चुमकी च्खेतर की चुमकी बल रेखा है को कभी नहीं काटी क्यों नहीं काटी कियो हमेन के Sinim एक ऐसे खीश रखते तो इस बिंदु पर चुमकी छेतर की कितनी दिसाइं होंगी दो दिसाइं होंगी हैं दो दिसाइं एक यह दर दिसाइं और एक ही बिंदु पर दो दिसाइं होना संभव नहीं है जैसे किसी इस्तान पर एक इस्तान पर कार अगर इस डारेक्शन में जा सबसे पहले तो चुमकी बल रेखाओं परिवासा जो आपको इस्क्रीन में दिया गया है क्लेयर बच्छो इसको लिखने के बाद हेडिंग डालेंगे चुमकी बल रेखाओं के गुड़ क्या डालेंगे चुमकी बल रेखाओं के गुड़ कि इनको चुमकी छेत रेखाओं भी कहते हैं पीं के लिटो había के चुमपकी एकाओ लेखाओ को को चुमकِ चेतरेखा भी कहते हेरिंग डाली चुमकी बल रहेखाओ के गुड़ जका कि अब देखें देख्या लिखेंगे पहले गुड़ में देखाओ की बल रेखाओं में निम्लिखित कुण पाए जाते हैं नंबर एक चुम्ब की बल रेखाएं चुम्ब के उत्री धुरू नौर्थ से निकल नहीं है नौर्थ पोल से उत्री धुरू से निकल कर दच्छणी धुरू में पहुंचती हैं तथा दच्छणी धुरू से भीतर होत होती हुए पुना उत्तर दे उत्री दुरू पर पहुंच जाती है अर्थात ये एक बंद्र वक्र बनाती है पहला पॉइंट दूसरा लिखेंगी कि क्या होगा चुमकी बल रेखा कि किसी भी बिन्दु पर खीची गई उस पर रेखा उस बिन्दु पर चुमकी छेत्र की दि पर दो इस पर्स रेखा आथा हैं खीच जा सकती है जो चुमकी छेत्र की दो दिशाये प्रदर्सित करती है और जो की क्या है असंभव है समझा चुके है आपको पहले फिर इसके वाद किसी भी इस्तान पर क्या होती है चुमकी बल रेखाएं सघंता उस इस्तान पर चुमकी छेतर के तीवरता को प्रदर्सित करता है यह चुमकी बल रेखाओं की जो संख्या होती है उस बिन पर चुमकी छेतर के दिसा को प्रदर्सित करती है जहां इनकी संख्या अधिक और ये पास-पास होंगी मतलब सगहन होंगी डेंसिटी अलग अधिक होगी तो वहाँ पे चुमकी छेतर क्या होगा अधिक होगा जहां चुमकी बल रेखाओं कि संख्या क्या होगी कम होगी या ये दूर-दूर होगी तो उसे वहाँ पे चुमकी छेतर की पीती वर्ता क्या होगी? कम होगी, ठीक है? एक समान चुमकी छेतर में चुमकी बल रेखाओं परस पर समानतर होती है, आपको समझा चुके और क्या होता है? बराबर तथा, बराबर दूरियों पर होती है तो यह हो गई किसकी? अब देखो समझिये थोड़ा आवेस की बारे में आप लोगों ने पढ़ा था वैद्धुत वाले चेप्टर में आवेस को Q से प्रदर्सित करते हैं या कैप्टल Q से भी प्रदर्सित करते हैं यह भी क्या है? विराम में आवेस है, रेट रिष्ट पे गति नहीं कर रहा है जब यह गति नहीं कर रहा है तो आपको पता है कि जब विराम में आवेस होता है विराम आवेस या इस्तिरवस्ता में आवेस करेंट को वैदुत धारा को उत्पन नहीं करता बात समझना ये वैद्धुद्धारा को उत्पन नहीं करता क्योंकि I वरावर पढ़ा है Q upon T इस माल्टी समय में जितना आवेश प्रवाहित होगा बात को समझना इसको कहता है कि जितना आवेश प्रवाहित होगा प्रवाइद होगा मतलब जितना गती करेगा बहेगा जल प्रवाइद हो रहा है उसी प्रकर आवेश प्रवाइद होगा उसे वैदुद्धारा कहते है जब आवेश गती करता है मोसन में होता है तब क्या प्रवाइद होती है तब होती है वैदुद्धारा प्रवाइद होती करेब है लेकिन वीराम अवेस वैत्थााहं उत्पन करेगा विराम आवेस्थ नहीं रहे तो था मतलब ने उत्व और तो नहीं देखा गया इसके चुम्मकि तरफ कहीं भी चुम्मकी सुर्क है पकोई प्रवाव म्हें पड़ता और प्रवाव कहाँ पड़ता है कमपास स्वी पर जा चुम्मकी छेत होता है तो यहाँ पे कोई प्रवाउद नहीं देखा गया इसके बाद क्या हुआ कि जब यह आवेश गति करने लगा मतलब मोसन में आ गया गति कर रहा है और जब गति करेगा तो क्या होぎ प्रवाइद जब तो इससे पता चला कि धारावाई चालकतार मतलब जब किसी चालकतार में वैदुद धारा प्रवाईद की जाती है तो क्या होता है उसमें चुम्म की छेतर भी उत्पन हो जाता है इसी को कहते हैं धारावाई चालक के काण उत्पन दिस्पन कीजिए अब देखो इसको डिफिटिशन कैसे लिखेंगे कि जब किसी चालकतार में वैदुद धारा प्रवाईद की जाती है तो उसके चार और क्या उत्पन हो जाता है चुम्म की छेतर उत्पन हो जाता है उसके चार और क्या होता है चुम्म की छेतर उत्पन हो जाता है इसे क्या बोलते है वैदुद धारा का चुम्म की प्रवाव कहते हैं वैदुद धारा का चुम्म की प्रवाव किसके काण उत्पन होता है गतिमान आवेस के काण तो आप से कभी कभी कह सकता है कि गतिमान नमबर तिन, दोनों, दोज स्थितर दोनों comment गरता है , उम्हेद करतें में आपको आगया होगा इसकी बाद आप लोग हेड़िन डालेंगे कि दाहे हाथ की हतेली का नियम नंबर Eka तो देखो यह जो धारावाई चाला की काण उति पर ने चुमकिय छेतर है इसकी दिसागiad करने के कुछ नियाम है नम्बर एक है दाय हात की आथ कि आंगूटे का नियाम आप दैखो दाय हात के आंगूठे का नियम समझ़िए तो दाए हाथ के अंगोठे का नियम नियम तो दाए हाथ के अंगोठे का नियम देखो समझेए क्या होता है जैसे यह क्या है यह है चालक तार द्यान समझना यह चालक तार है बल्कूल ऐसे तो कहता है दायात के अंगुठे के नियम के अनुसार यदि हम अंगुलियों तथा अंगुठे को इस प्रकार अंगुलियों को इस प्रकार मोड़े कि अंगुठा क्या रहा है इनके लंबवत रही लंबवत है अंगुठा क्या रहा है इनके लंबवत रहा है तो कह रहा है कि यदि क्या करें मोड़कर इस प्रकार धारावाई चालक यदि अंगुठा क्या कर रहा है चालक की दिसा को प्रदरसित कर रहा है ज़िए नगुठा चालक की दिशा को परदर्सित करेंगी यदि हम दाय हाथ की अंगुठे को इस प्रकार मोड़ेंहें कि वह सदय अंगुठे के क्या हो लंबवत रहें अंगुठा यह लंबवत 90 डिगरी कोड बना रहा है तो यदि अंगूठा चालक तार में प्रवाई धारा की दिसा को प्रदर्सित करें तो मुड़ी हुई अंगूलियां चुमकी बल रेखाओं की दिसा को प्रदर्सित करेंगे फिर से समझेए यदि हम दाय हाथ के अंगूठे तथा अंगूलियों को इस प्रकार मोड़े की अंगूठा सदयों इनके अंगूलियों के लंबवत रहे तो यदि अंगूठा चालक में ये क्या है नोख हम बता रहे हैं धारा की दिसा को यदि अंगूठा क्या करे चालंग में प्रवाइद धारा की दिशा को प्रदर्सित करे तो मुड़ी हुई उगलियां चुमके बल रेखाओं की दिशा को प्रदर्सित करे इसकी बाद बात करते हैं किसकी मैक्सविल के दच्छनावर्ती पेच का नियम या स्कुरू का नियम तो मैक्सविल के दच्छनावर्ती पेच की नियम के अनुसार यह नियम क्या करें अंगूठे को दाए हाँ से पेच कसने वाले पेच कस को इस प्रकार पकड़ें कि क्या हो पेंच की नो चालक में प्रवा धारा की दिसाख को प्रदर्सित करें समझे रहे तो क्या होता है कि पेच कसने के लिए पेच myś अंगोठा जिस दिसाहा में गुंता है को जेश पकड़ें तो अंगूठा जिस दिसा में घूमता है वही क्या होती चुमकी बल रेखाओं की दिसा होती यदि पेच कसने वाले पेच कस को दाएं हासती इस प्रकार पकड़ें कि पेच की नोक या पेच की नोक चालक में प्रवाई धारा की दिसा को प्रदर्शित करें तो पे तो उमेद करते हैं बच्छो ये लेक्चर भी आपको पसंद आया होगा वीडियो को लाइक कर दिया करें ज्यादा से ज्यादा बच्छो तक सेयर करें और कमेंट्स जरू किया करें फिर मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए रादे रादे